Welcome everyone, Daily Hunt and Red FM presents White Check, मैं हूँ आर्जी दिवांग ना लॉंग विद माई को होस्स सौम्या फ्रॉम आईडिया सक्षिन NCP नेता शरत पवाग ने निवाब मलिक की गिरफतारी को लेकर विपक्ष पर जम कर निशाना साथा है उन्होंने कहा कि महराश्य सरकार ने मंत्री और वरिष्ट NCP नेता की गिरफतारी राजनीती से प्रेरित है उन्होंने आरोप लगाया कि मलिक का नाम भगोडे अंडर वर्ल्ड डॉन दाउद इबराहिम के साथ इसलिए जोड़ा जा रहा है क्योंकि वह मुस्लिम है उन्होंने मलिक के इस्तीफे की विपक्ष की मांग को भी सिरे से नकार दिया दरसल मलिक को E.D. ने 23 फरवरी को दाउद और उसके साथियों को संपर्प में होने के आरोप में गिरफतार किया था N.C.P. प्रमुक ने कहा कि मलिक और उनके परिवार के सदसे को जान बूच कर परिशान किया जा रहा है लेकिन हम इसके खिलाफ लड़ेगे जो भी होगा इन्वेस्टिगेशन में सामने आ ही जाएगा बस इन्वेस्टिगेशन पर किसी तरह का प्रेशन रही हो वर्णा उससे काफी फरक बढ़ जाता है